Ekta Kapoor के शो naagin को लात मार चुकी है TV की कई हसीनाएं, अब हो रहा है पछतावा। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं रजनी। ekta kapoor के super natural show Naagin 7 को लेकर चर्चाएं काफ़ी तेज हो चुकी हैं कि इस एक्ट्रेस को अप्रोच किया गया है, इस एक्टर को अप्रोच किया गया है, लेकिन अब तक खुलकर खबर सामने नहीं आ पाई है कि आखिर कौन-कौन naagin 7 में नज़र आने वाला है। वेल, जब से बिग बॉस 17 खत्म हुआ है, कुछ ज़्यादा ही लाइमलाइट में है naagin 7, क्योंकि अंकिता लोखंडे, ईशा मालविया, अभिषेक कुमार का नाम सामने आ रहा है। लेकिन उससे पहले हम आपको बता देते हैं कि TV की कौन सी हसीनाएं हैं जो ekta kapoor के शो naagin को लात मार चुकी हैं। तो चलिए एक नज़र डालते हैं उस लिस्ट पर। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है माहिरा शर्मा को। उनके फैंस naagin के रोल में उन्हें देखना चाहते थे क्योंकि बिग बॉस में कुछ ऐसे ही किरदार में वो नजर आई थी। माहिरा शर्मा ने ऑडिशन भी दिया था naagin के लिए, लेकिन इस रोल में वो फिट नहीं बैठी थी। उसके बाद नाम आता है हेली शाह का। हेली शाह TV की खूबसूरत एक्ट्रेस हैं जो फिल्मों में भी नजर आ चुकी हैं। हेली शाह को naagin 6 में प्रथा का रोल ऑफर किया गया था। मेकर्स ने एक्ट्रेस से बातचीत भी की थी, लेकिन हेली ने शो करने से साफ मना कर दिया। अब बात करते हैं शहनाज गिल की। बिग बॉस 13 ने शहनाज गिल को तो स्टार बना दिया, TV छोड़ वो Bollywood में एंट्री अब कर चुकी हैं, लेकिन उन्हें भी naagin के लिए अप्रोच किया गया था, लेकिन उन दिनों वो अपने परिवार के साथ कुछ ज़्यादा बिजी थी, इसके लिए उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया। सुरभि चंदना naagin 5 का हिस्सा बनी थी और मेकर्स naagin 6 में भी उन्हें लेना चाहते थे। उन्हें अप्रोच भी किया गया था, लेकिन मोटी रकम मांगने की वजह से मेकर्स ने उनसे बातचीत बंद कर दी। अलीशा पवार। अलीशा पवार ने अपनी खूबसूरती से लोगों को दीवाना बनाया है, कई बड़े शो में भी नजर आ चुकी हैं। इन्हें भी naagin के रोल के लिए अप्रोच किया गया था, लेकिन एक्ट्रेस ने naagin बनने से इनकार कर दिया। अब बात करते हैं प्रियंका चाहर चौधरी की। जी हाँ, प्रियंका चाहर चौधरी का तो नाम बिग बॉस 7 के लिए कब से सामने आ रहा है, लेकिन प्रियंका और मेकर्स के बीच ठीक से बात नहीं बनी। एक्ट्रेस TV से हटकर कुछ और करने के मूड में है। सुम्बुल तौकीर खान का नाम भी naagin से जुड़ चुका है। दावा किया जा रहा है कि मेकर्स प्रियंका के अलावा सुम्बुल से भी बातचीत कर रहे हैं। हालांकि सुम्बुल इन दिनों काव्या शो में कुछ ज़्यादा बिजी हैं, तो हमें नहीं लगता है कि सुम्बुल naagin 7 में नजर आएंगी। अब बात करते हैं बिग बॉस 17 की क्वीन अंकिता लोखंडे की। जी हाँ, naagin 7 के लिए मेकर्स लीड रोल की तलाश में जुटे हैं और कहा जा रहा है कि अंकिता लोखंडे को इस रोल के लिए अप्रोच किया गया है और मेकर्स संग उनकी बातचीत चल रही है। लेकिन अंकिता रोल को अगर रिजेक्ट कर देती हैं तो मेकर्स को काफ़ी तगड़ा झटका लगेगा, क्योंकि अंकिता लोखंडे पर ekta kapoor की उम्मीदें टिकी हुई हैं। पवित्र रिश्ता में भी ekta kapoor के साथ अंकिता लोखंडे काम कर चुकी हैं। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि ekta kapoor के इस शो को अंकिता लोखंडे मना नहीं करेंगी, लेकिन कुछ भी हो सकता है। अगर अंकिता ने इस रोल को ठुकरा दिया तो एकता को बहुत बड़ा झटका लगेगा। वेल, आपको क्या लगता है naagin 7 में कौन नजर आएंगी? हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।